बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to this important lecture of parts of speech for English learning. इस लेक्चर के अंदर हम noun को एज ए नंबर यूज़ करना सीखेंगे। जब भी noun को एज ए नंबर रिप्रेजेंट किया जाता है तो वो singular और plural की फॉर्म में प्रेजेंट किया जाता है। आइए अब हम इस लेक्चर में कुछ रूल्स और मेथड्स देखते हैं। Okay, let's start from definition. What is singular? Singular noun ऐसा noun होगा जो किसी एक शख्स, एक जगह या एक चीज़ को जाहिर कर रहा होगा। For example boy, girl, cow, bird, tree etcetera. इसी तरह ऐसा noun जो एक से ज़्यादा शख्स या चीज़ को जाहिर करेगा उसको हम क्या कहते हैं? That is known as plural number. For example boys, girls, cows, यानी जो भी जमा को जाहिर कर रहा होगा, ज़्यादा को जाहिर कर रहा होगा, उसको हम Plurals कहते हैं। Okay, how plurals are formed, here are some rules. पहला रूल है, आमतौर पे जो singular वर्ड होता है उसके एंड में हम एस लगा के plural बनाते हैं और ये सबसे कॉमन रूल है, ज़्यादातर हमें सिर्फ यही रूल याद रहता है। फॉर एग्जांपल बॉय के एंड में एस लगाएंगे तो बॉयज़ बन जाएगा, गर्ल के एंड में एस लगाएंगे तो गर्ल्स बन जाएगा। नो डाउट ये वर्ड ज़्यादा हैं तादाद में, लेकिन इसके अलावा कुछ और रूल्स नहीं है। Okay, here is second rule. ऐसे noun जो एस, एस एच या सी एच या एक्स के ऊपर एंड हो रहे होंगे उनको हम plural बनाते वक्त ई एस ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ देख सकते हैं क्लास एस पर एंड हो रहा है तो इसके एंड में हमने ई एस लगाया है। सिमिलरली किस एस पर एंड हो रहा है तो इसके एंड में हमने ई एस लगाया है। सिमिलरली डिश एस एच पे एंड हो रहा है तो भी इसके एंड में हमने ई एस लगाया है। इसी तरह मैच सी एच पर एंड हो रहा है तो इसके एंड में हमने ई एस लगाया है। इसी तरह टैक्स एक्स पर एंड हो रहा है तो इसके एंड में हमने ई एस लगाया है। तो इसलिए जहां पर भी वर्ड्स के एंड में ये वर्ड्स आएंगे, ये लेटर्स आएंगे, वहां पर हम ई एस लगा के plural बनाएंगे। ओके, ऐसे nouns जो वाई पर एंड हो रहे हो लेकिन उनसे पहले कॉन्सोनेंट आ रहा हो, कॉन्सोनेंट मीन जो वॉवल ना हो, तो ऐसे nouns को हम वाई को आई में चेंज कर देंगे और उनके साथ ई एस लगाएंगे। फॉर एग्जांपल बेबी, बेबी में हम देख सकते हैं वाई से पहले कॉन्सोनेंट है, ये वॉवल नहीं है, ए ई आई ओ यू में से कोई वर्ड नहीं है, तो यहाँ पर हम वाई को आई में चेंज करके ई एस लगा रहे हैं साथ। इसी तरह लेडी, यहाँ पे वाई को हमने आई में चेंज किया और ई एस लगा रहे हैं। आर्मी, वाई को आई में चेंज किया और ई एस लगा रहे हैं, आर्मीज।
ओके, नेक्स्ट रूल इज ऐसा नाउन जो एफ या ई एफ पर एंड हो रहा हो तो उसको Plural बनाते वक्त सबसे पहले तो हम एफ या ई एफ को वी में चेंज करते हैं और फिर उसके साथ ई एस ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल हम देख सकते हैं थीफ ई एफ पर एंड हो रहा है, हमने इसको वी में चेंज किया और वी में चेंज करके साथ ई एस लगा दिया। सिमिलरली वाइफ, इसमें हम देख सकते हैं एफ ई पर एंड हो रहा है, एफ ई को हमने चेंज करके वी लगाया और ई एस लगा दिया। सिमिलरली वुल्फ, इसमें हमने वी वर्ड लगा के ई एस लगा दिया साथ। ओके, नेक्स्ट रूल इज कुछ नाउन्स बनाते वक्त हम उनके इनसाइड वॉवल वर्ड को चेंज करते हैं तो वो Plural बन जाते हैं। फॉर एग्जांपल मैन में इनसाइड वॉवल ए आर है, लेकिन जब हमने मैन बनाया तो वो Plural में ई बन गया है। इसी तरह वुमेन के अंदर ए आर है और Plural बनाते वक्त वो ई बन गया है। फुट के अंदर डबल ओ आर है और जब हमने उससे Plural बनाया तो वो डबल ई बन गया। इसी तरह टूथ के अंदर डबल ओ आर है और जब हमने उससे Plural बनाया तो वो डबल ई बन गया। ओके, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो सिर्फ Plural में ही यूज होते हैं। फॉर एग्जांपल इंस्ट्रूमेंट्स के नेम में अगर हम देखें सीजर्स यानी कैंची, टोंग्स चिमटा, स्पेक्टिकल्स जिसे हम चश्मा कहते हैं। इसी तरह कुछ ड्रेसेस के लिए भी सिर्फ Plural ही यूज होते हैं, जैसे ट्राउजर्स, टाइट्स, शॉर्ट्स, पजामाज, तो इनके लिए हम जो है Plural में ही इनको यूज़ करते हैं। कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो हमें लगते तो Plural हैं लेकिन एक्चुअल में वो singular होते हैं। जैसे अगर हम सब्जेक्ट्स के नेम में देखें तो मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, इनके एंड पर एस आ रहा है लेकिन ये हैं singular. इसी तरह वर्ड न्यूज़, खबरें, ये वर्ड जो है ये एस लगा हुआ है लेकिन ये खुद जो है ये singular है। इसी तरह जैसे हम कहते हैं I have a good news, इसी तरह से नेम्स ऑफ कॉमन डिजीजेज जैसे मीजल्स हैं, रिकेट्स हैं, इनके एंड पर एस यूज हो रहा है लेकिन ये singular है। इसी तरह name of some games, billiards, draughts, games के नेम में जहाँ पर एस यूज हो रहा है लेकिन वो स्टिल उनको भी हम singular कंसिडर करते हैं। ओके, कुछ कलेक्टिव नाउन ऐसे होते हैं जो होते तो singular फॉर्म में हैं लेकिन उन्हें हम Plural के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। जैसे वर्ड है पोल्ट्री, कैटल, पीपल, जेंट्री। जैसे these poultry are mine, ये मेरी पोल्ट्री है। हुज आर दीज कैटल, ये किसके मवेशी हैं। अब देखें ये वर्ड्स कलेक्टिव नाउन है जो ग्रुप को शो करें, लेकिन हम इनको यूज़ करते वक्त इनके साथ आर यूज़ करें, मीन्स कि हम इनको Plural के तौर पर डील करें। This rule is for compound noun which is a combination of two or more words, यानी जो दो से ज़्यादा वर्ड्स या दो वर्ड्स का कम्बिनेशन है उसको हम कंपाउंड नाउन कहते हैं। तो उसमें जो प्रिंसिपल वर्ड होता है यानी जो मेन वर्ड होता है उसमें हम एस लगा देते हैं। जैसे कमांडर इन चीफ, इसमें जो मेन वर्ड है, प्रिंसिपल वर्ड है, वो कमांडर है, तो हम इसमें एस लगा देंगे तो ये Plural बन जाएगा, एंड पर एस नहीं लगाएंगे। इसी तरह कोट ऑफ मेल, इसके अंदर हम कोट पर एस लगा देंगे। सन इन लॉ, अब देखें इन लॉ तो रिलेशन को शो कर रहा है लेकिन सन प्रिंसिपल वर्ड है तो इसके साथ हम एस लगा देंगे। सिमिलरली डॉटर इन लॉ के लिए डॉटर्स इन लॉ, स्टेप सन में अगर हम देखें तो अगेन प्रिंसिपल वर्ड सन आ रहा है तो स्टेप सन्स बन जाएगा। ओके, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनके singular में और मीनिंग होते हैं और plural में और होते हैं। जैसे अगर हम देखें एयर एटमॉस्फेयर को शो कर रहा है, लेकिन एयर्स का मतलब है कि अफेक्टेड मैनर्स, यानी जिस तरह से हम अफेक्ट होते हैं। गुड आमतौर पे बेनिफिट, भलाई को शो कर रहा है, लेकिन गुड्स जो है ये सामान को शो कर रहा होता है। कंपस रेंज को शो कर रहा है, लेकिन कंपसेस जो है आमतौर पे हम इंस्ट्रूमेंट को कहते हैं जो सर्कल्स वगैरह ड्रॉ करने के लिए मैथ में काम आता है। फिजिक मेडिसिन को शो करे, लेकिन फिजिक्स जो है ये एक सब्जेक्ट है, natural science. Okay, thank you so much. Hope so कि आपको इस शॉर्ट वीडियो में आइडिया हुआ होगा कि आपने Plurals किस तरह से बनाने हैं। आप इनको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में बहुत सारे वर्ड्स को plural बनाने में। काइंडली आप हमें रिव्यू ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। और अपकमिंग लेक्चर्स और वीडियोस के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि हम फर्दर आपके लिए बहुत सारी ऐसी यूज़फुल वीडियोस बना सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।